हेलो क्रिकेट लवर्स, कैसे हो आप सब? तो भाई मुंबई इंडियंस वर्सेस पंजाब का मैच तो आपने देखा होगा, तो पंजाब ने दिखा दिया कि हाँ वो शेर पुत्र है और मुंबई इंडियंस लगातार अपनी खराब प्रदर्शन के कारण वो लगातार मैच हारते जा रहे हैं। तो भाई कल पंजाब ने प्रूफ कर दिया वो क्यों इतने फाइटर हैं और बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस दिखाई। हालांकि स्लो खेले परंतु अपने आप को प्रूफ किया। तो जानते हैं इस मैच को शुरू से कहाँ मुंबई इंडियंस ने गलती कर रही है, किस वजह से मुंबई इंडियंस लगातार मैच हार रही है और उसकी हार की लगभग हैट्रिक होने वाली है, तो उसको लगातार आप सावधान होने की ज़रूरत है। बात करते हैं टॉस जीत के मुंबई की पहली बैटिंग आती है और रोहित शर्मा और क्विंटन डिकॉक, वही same reason Quinton de Kock अच्छी स्टार्ट नहीं दिला पाते हैं। मेरे हिसाब से लास्ट चांस था क्विंटन डिकॉक को और अब वो उनको नहीं खिलाएंगे अगर वो अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करते हैं तो, या फिर एक और चांस दे सकते हैं कि मुंबई इंडियंस चांस के लिए ही जानी जाती है और जिसे बोलते हैं कि वो एक शेर की तरह एक कदम पीछे चलते हैं तो दो तीन कदम तो आगे आगे झपट्टा मारने के लिए तैयार रहते ही हैं। परंतु मुंबई इंडियंस के अंदर एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम वो एक्सपोज हो गया। सूर्य कुमार यादव और रोहित शर्मा के बीच में काफ़ी बेहतरीन पार्टनरशिप लगती है, परंतु उसके बाद तो पत्तों की तरह ढह जाते हैं और 130 रन बनते हैं। तो भाई मिडिल ऑर्डर वाले कह रहे थे पहले कि हमारे लिए आप विकेट छोड़ दीजिए, ओवर ना बचे कोई दिक्कत नहीं, परंतु उनके लिए विकेट छोड़ दिए और इस तरीके से ओवर खाना और इतनी जल्दी स्कोर करने के चक्कर में जल्दी आउट हो जाना, सबसे बड़ा रीज़न हार्दिक पांड्या बने हुए हैं, उनका स्कोर नहीं बन रहा है। दोनों भाई में से कोई भी रन नहीं बना रहा, ना कृणाल पांड्या ना ही हार्दिक पांड्या। तो ये मुंबई इंडियंस के फेलियरिटी की सबसे बड़ी निशानी है और मैं चाहूँगा जल्दी से जल्दी वापसी करें। और मुंबई एक चैंपियन टीम है यार, वो कर लेगी वापसी, उनके ऊपर पूरा यकीन है। पर यहाँ पर क्रेडिट किसको देना होगा? क्रेडिट देना होगा रवि बिश्नोई को, मोहम्मद शमी को, अर्शदीप को। सबने कितनी बेहतरीन गेंदबाजी की है, मुंबई को बैकफुट पर लेके चले गए शुरुआत से ही और पंजाब की टीम ने दिखा दिया कि हाँ भाई वो अभी एलिमिनेट नहीं हुए हैं और वो अभी खड़े हुए हैं और काफ़ी डट के मुकाबला करेंगे आईपीएल में सभी टीमों का। तो मैं आपको आंकड़े बता देता हूँ दोनों टीमों में। तो भाई शुरुआत होती है मुंबई इंडियंस की ओपनिंग के साथ। रोहित शर्मा के सिर्फ तिरसठ रन होते हैं, कितनी गेंदों पर? बावन गेंदों पर। काफ़ी 121 का स्ट्राइक रेट होता है, परंतु फाइन होता है, ये काफ़ी स्लो पिच होती है। इसके अलावा बात की जाए तो ईशान किशन छह रन बनाते हैं अठारह गेंदों पर, इनकी तो ना ही बात की जाए तो बहुत अच्छा है। सूर्य कुमार यादव सत्ताईस गेंदों पर तैंतीस रन, ये भी काफ़ी ठीक खेले थे। अब कायरन पोलार्ड बारह गेंदों पर सोलह, इन्होंने भी इन्होंने भी कम से कम अपनी जगह तो पक्की कर रखी है और काफ़ी जिसे बोलते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली इतने अच्छे से नहीं खेल पा रहे, परंतु सही कर रहे हैं। इसके बाद बात की जाए हार्दिक और कृणाल जो कि बिल्कुल ही खराब है, अब जयंत यादव कुछ खास नहीं कर पाए। और पंजाब किंग्स की बात करें तो सबसे अच्छी बॉलिंग मेरे हिसाब से लगी मेरे को किसकी, रवि बिश्नोई की। परंतु सबसे मेन पॉइंट दीपक हुड्डा, जो कि मुंबई इंडियंस के ओपनर्स को कोलैप्स कर देते हैं, जो कि सबसे बड़ा रास्ता बनता है पंजाब किंग्स का प्रेशर बिल्ड करने में। और कोई भी खराब बॉलर नहीं गया, सिर्फ और सिर्फ फेबियन एलन ने तीन ओवर में तीस रन खाए, जिसको रोहित शर्मा ने टारगेट किया था। उनके अलावा उनको अगर ठीक टाइम पे यूज़ कर लेते या फिर उनको यूज़ ना करके किसी और पार्ट टाइम बॉलर को यूज़ कर लेते तो और फायदेमंद साबित हो सकती थी ये गेंदबाजी और 130 बनने भी मुश्किल हो सकते थे। बात करते हैं पंजाब की बैटिंग पर, तो पंजाब की बैटिंग ने खास क्या किया, तो वही स्टार्टिंग पावर प्ले का बहुत अच्छे से यूज़ किया और वहीं तय कर दिया कि कौन जीतने वाला है। तो भाई अब मुंबई इंडियंस की बॉलिंग को कुछ करना था, तो रोहित शर्मा को कुछ अलग करना था जो कि वो नहीं कर पाए और जो पंजाब की बैटिंग है वो आपको पता है एक बार सेटल हो जाए तो सामने कोई भी हो। मयंक अग्रवाल ने काफ़ी अच्छी स्टार्ट दी, 20 गेंदों पर 25 रन बनाए। उसके बाद केएल राहुल की 50 गेंदों पर 50 रन थे। उसके बाद दो गेंदों पर एक चौका और एक छक्का लगाकर हिसाब किताब बराबर कर दिया। उसके अलावा गेल ने 35 गेंदों पर 45 रन बनाए जो कि 122 के स्ट्राइक रेट से। भाई काफ़ी अच्छा मैच जीता और पाँचवें नंबर पर आ चुके हैं पंजाब किंग्स, चौथे नंबर पर है मुंबई इंडियंस। तो भाई यहाँ पे जो मैच जीतता जाएगा उसके लिए प्रॉफिट होता जाएगा, परंतु अच्छे मार्जिन से जीतना पड़ेगा। इन दोनों का जो नेट रन रेट होता है इतना खास नहीं है, तो उस पर भी ध्यान देना होगा। तो I hope जो मैंने आपको बताया अच्छा लगा होगा। और दोनों टीम में में से मुंबई तो मेरे हिसाब से आगे जाके कम बैक करेगी क्योंकि वो चैंपियन टीम है। I hope आपको अच्छा लगा, अगर अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। Thank you so much for watching. मिलते हैं नेक्स्ट video में एक और अमेजिंग कंटेंट के साथ।